सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel online Adda for study channel को, साथ में बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। So guys, online Adda for study channel पर आप सभी का स्वागत है daily current अफेयर की क्लास में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को बताएं, डेली आप लोगों को करंट अफेयर की क्लास प्रोवाइड की जाती है। बस सिर्फ और सिर्फ कल जो है आपकी क्लास नहीं दे पाई, उसका रीज़न था दोस्तों संडे को थोड़ा एक्स्ट्रा वर्क होने की वजह से आप लोगों को क्लास जो प्रोवाइड नहीं की गई, बट आपको डेली क्लासेज जो है करंट अफेयर की देखने को मिलेगी। तो आज है दोस्तों बारह मार्च, और बारह मार्च के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करंट अफेयर के पार्ट से निकल कर के आते हैं वो आज हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे कि आप सभी को इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है। गाइस वीकली करंट अफेयर भी आप लोगों को प्रोवाइड किया था, आप लोग उसको जरूर देखें, जिससे कि आप लोगों के पास अगर टाइम नहीं है, अगर आप पिछले वीडियो का आप नहीं देख सकते हैं तो एक बार दोस्तों आप लोग वीकली करंट अफेयर के वीडियोस को देखें, जिससे कि आप सभी को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, किस राज्य सरकार ने ओबीसी आरक्षण कोटे को बढ़ाकर सत्ताईस परसेंट कर दिया है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। Option number B Madhya Pradesh दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। मध्य प्रदेश ने आरक्षण कोटे को बढ़ाकर सत्ताईस परसेंट कर दिया है ओबीसी के लिए। तो मध्य प्रदेश सरकार ने दोस्तों सत्ताईस परसेंट ओबीसी आरक्षण को बढ़ा दिया है। तो आप लोगों के सामने इमेज अवेलेबल है, तो क्लिक कर लेते हैं दोस्तों जल्दी से मध्य प्रदेश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स जान लेते हैं। जैसा कि आप सभी को पता होना चाहिए, मध्य प्रदेश की जो है राजधानी दोस्तों भोपाल है, सीएम कमलनाथ है, गवर्नर आनंदीबेन पटेल है। तो दोस्तों ये किया है मध्य प्रदेश ने ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट आरक्षण कोटे को बढ़ा दिया है। मध्य प्रदेश सरकार ने अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए वर्तमान आरक्षण कोटे को बढ़ाकर चौदह परसेंट था दो, दोस्तों पहले, अब उसके बाद सत्ताईस परसेंट कर दिया। घोषणा राज्य के विधि और कानूनी मामलों के मंत्री पीसी शर्मा ने दोस्तों इसकी घोषणा की थी। राज्यपाल राज्य की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से सहमति से प्राप्त करने के बाद अध्यादेश जारी और अधिसूचित किया गया। तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए, मैंने जैसा कि आपको बता दिया सीएम कमलनाथ है और राज्यपाल वहाँ की कौन है, आनंदीबेन पटेल। वहाँ की वो आनंदीबेन पटेल दोस्तों गुजरात की सीएम भी रह चुकी हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है, भारत अफ्रीका की परियोजना साझेदारी पर चौदहवीं C I I Exim bank conclave कहाँ आयोजित की गई है, आपको बतानी है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा दोस्तों न्यू दिल्ली इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन जो इसका अवेलेबल नहीं है, न्यू दिल्ली दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो भारत अफ्रीका के बीच दोस्तों जो परियोजना साझेदारी पर चौदहवीं C I I Exim bank conclave कहाँ आयोजित की गई दोस्तों आप सभी को मैंने बता दिया, न्यू दिल्ली दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो कवर कर लेते हैं। यह आप लोगों के सामने दोस्तों इमेज है, भारत अफ्रीका परियोजना साझेदारी चौदहवीं C I I Exim bank conclave नई दिल्ली में आयोजित हुई है। वाणिज्य उद्योग मंत्री नई दिल्ली भारतीय उद्योग परिसंघ और एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया के सहयोग से भारत अफ्रीका परियोजना की साझेदारी चौदहवीं C I I Exim bank conclave का आयोजन किया गया।
यह आयोजन भारत अफ्रीका के आर्थिक व्यापारिक संबंधों को गहरा करने की सीमा की परियोजना भागीदारी की पूरी श्रृंखला के लिए मार्ग प्रशस्त करेगा। यह सम्मेलन भारत और अफ्रीका के वरिष्ठ मंत्रियों, नीति निर्धारकों, अधिकारियों, व्यापारियों और नेताओं, बैंकरों, प्रौद्योगिकी स्टार्टअप और उद्यमियों और अन्य पेशेवरों को साझेदारी की भावना से एक साझा मंच लेकर के आता है। तो दोस्तों सी आई आई एग्जिम बैंक का वार्षिक कॉन्क्लेव 2005 में पहली बार आयोजित किया गया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखिएगा। पहली बार कब आयोजित किया गया था? 2005 में। और हाल ही में कहाँ पे हुआ आप सभी को बता दिया, चौदहवां दोस्तों हुआ न्यू दिल्ली के अंदर। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है, किस देश की 116 वर्षीय महिला को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में सम्मानित किया गया है? तो आपको बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने। राइट आंसर होगा दोस्तों जापान, इसका बिल्कुल राइट आंसर है। लेकिन दोस्तों एक बात आप याद रखिए, 116 वर्ष की दोस्तों लिविंग है, ये अभी राइट टाइम पे है, इस, इसलिए दोस्तों इनको 116 का दोस्तों जो है सबसे बड़ा रिकॉर्ड इनको हासिल हुआ है। बट इससे पहले दोस्तों पहले भी एक 117 साल की जो थी वो भी जापान से दोस्तों बिलोंग करते थे। तो बता देना चाहता हूँ 116 वर्ष की एक जापानी महिला जो बोर्ड गेम ओथेलो खेलना पसंद करती है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा दुनिया की सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति के रूप में सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों तनाका का जन्म जन्म 2 जनवरी 1903 में हुआ था, जो 8 बच्चों में से सातवें स्थान स्थान पर थी और पिछले वर्ष सबसे पुरानी जीवित व्यक्ति एक अन्य जापानी महिला थी दोस्तों, उनका नाम था चियायो मिकायो थी, जिनकी जुलाई एक सौ, एक सौ सत्रह वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई। तो कहने का मतलब अगर सबसे ज़्यादा दोस्तों जो है जीवित रहने वाली अगर बात की जाए तो 117 साल की होंगी। अगर राइट टाइम पे अगर बात की जाए तो सबसे बुजुर्ग ये हैं, लेकिन इनसे पहले भी दोस्तों रह चुकी हैं जिनका था 117। तो देखते हैं इनका रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं कि नहीं। अगला क्वेश्चन हम कवर करते हैं। ये हैं दोस्तों महिला जिनकी हम बात करें, जापान की ये महिलाएं 116 वर्ष इनकी दोस्तों राइट टाइम इनकी आयु है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। बर्लिन में अंतर्राष्ट्रीय golden city game gate tourism award 2019 प्रथम पुरस्कार किसने प्राप्त किया आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए। तो राइट आंसर होगा दोस्तों भारत, इसका बिल्कुल right answer option number C. तो भारत ने दोस्तों बर्लिन में अंतर्राष्ट्रीय golden city gate tourism award 2019 में प्रथम पुरस्कार जीता है। पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार ने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय golden city gate tourism award 2019 में टीवी सिनेमा स्पोर्ट की श्रेणी प्रथम पुरस्कार जीता। यह पुरस्कार आईटीवी बर्लिन पर्यटन सचिव योगेंद्र त्रिपाठी द्वारा प्राप्त किया गया। प्रचारित 2.0 अभियान के हिस्से के रूप में मंत्रालय द्वारा निर्मित प्रचार फिल्मों, टेलीविजन विज्ञापनों के बाद पुरस्कार प्राप्त किए। तो दोस्तों राइट आंसर होगा इंडिया। बात कर लेते हैं बर्लिन के बारे में। और बर्लिन में हुआ तो बर्लिन दोस्तों जान लेते थोड़ा सा बर्लिन के बारे में, आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। बर्लिन कहाँ पर है? जर्मनी के अंदर। जर्मनी की कैपिटल बर्लिन है, बर्लिन है। और बर्लिन की दोस्तों करेंसी की बात की जाए तो यूरो वहाँ की करेंसी है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट जो भी होते हैं दोस्तों जरूर याद देखिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है, इच्छित उत्पाद के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया? आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने और राइट आंसर होगा दोस्तों इको, इसका बिल्कुल राइट आंसर है option number A. Option number A दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। एको को इच्छित उत्पाद के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया। एको जनरल इंश्योरेंस एक नई युग की डिजिटल बीमा कंपनी को उनके प्रासंगिक प्रासंगिक सूक्ष्म जीवा उत्पाद और ओला राउंड इंश्योरेंस के लिए प्रतिष्ठित golden peacock innovative product award 2019 से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार श्री ब्रेस गिरी नियुक्त actuary and C R O A के प्रदान प्रदान किया गया। पुरस्कार समारोह दुबई में आयोजित किया गया था। 1991 में इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स इंडिया द्वारा स्थापित the golden peacock award for cooperative leadership and excellence को अब स्थानीय वैश्विक स्तर पर व्यावसायिक उत्कृष्टता का एक पैमाना मापा जाता है। तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी को बता दिए, एको इसका बिल्कुल राइट आंसर आप लोगों के सामने इमेज अवेलेबल है। एको के जनरल इंश्योरेंस कंपनी की स्थापना जो हुई थी 2016 में हुई थी दोस्तों, वरुण द्वारा की गई थी दोस्तों इसकी स्थापना। इसका मुख्यालय दोस्तों मुंबई के अंदर है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मुख्यालय की बात की है तो मुंबई। तो जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ होंगी दोस्तों आप लोग नोट भी कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। कौन सा बैंक एक तारीख से अधिकांश बचत खाता जमा पर ब्याज आरबीआई की रेपो दर से लिंक करेगा? आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने और राइट आंसर दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं। राइट आंसर होगा दोस्तों State Bank of India, option number A इसका बिल्कुल राइट आंसर है। भारतीय स्टेट बैंक पहला घरेलू बैंक बन गया है जिसने बचत खाता जमा पर मिलने वाली ब्याज दर को एक बाहरी बेंचमार्क भारतीय रिजर्व बैंक को रेपो दर से लिंक किया है। ऐसा करने से बैंक सभी ऋणों द्वारा प्रभावी रूप से या तो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से किसी बाहरी बेंचमार्क से जोड़ देगा, जिसके बेंचमार्क मौद्रिक नीति दर में जमाकर्ताओं और उधारकर्ताओं के किसी भी बदलाव के प्रसारण में तेजी लाने में प्रयास किया जाएगा। तो एसबीआई ने दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट जो मतलब चेंजेस किए हैं वो आप सभी नोट कर सकते हैं। एक लाख रुपए से अधिक जमा वाले बचत खातों में कीमत 6.25% की मौजूदा रेपो रेट से 2.75% कम होगी और प्रभावी दर 3.5% है, जो बचत खातों में प्रचलित दर से अपरिवर्तित रहेगी। अगला पॉइंट दोस्तों आप लोग नोट कर सकते हैं, एक लाख रुपए से अधिक नकद क्रेडिट खातों और ओवरड्राफ्ट सुविधाओं में कीमत रेपो दर 2.25% से अधिक होगी और 6.25% से प्रचलित रेपो दर पर इसका अर्थ है कि आठ पॉइंट टू, आठ, आठ पॉइंट पाँच परसेंट एक निकटतम कमी कीमत होगी। अगला पॉइंट दोस्तों चेंज किया है, खुदरा और कॉर्पोरेट ऋण सहित अन्य सभी अस्थिर दर उत्पाद के लिए बचत खाते की जमा दर और रेपो दर से जोड़ने से एसबीआई के फैसले प्रभाव अप्रत्यक्ष रूप से महसूस किया जाएगा। यह ऋण एक वर्ष के एमसीएलआर सीमांत लागत उधार दर से संभावित रहेंगी। अगला इंपॉर्टेंट चौथा पॉइंट दोस्तों जो चेंजेस हुए हैं, बचत खाता धारकों के लिए एक लाख रुपए तक की राशि और नगद क्रेडिट वाले उधारकर्ताओं के लिए एक लाख रुपए तक की ओवरड्राफ्ट सीमा की ब्याज दरें निश्चित रहेंगी। तो दोस्तों चार अहम बदलाव किए एसबीआई ने, तो आप लोग नोट कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर।
किस बैंक ने विशाखापट्टनम मेट्रो रेल परियोजना के लिए चार हज़ार सौ करोड़ चार हज़ार सौ करोड़ रुपए का ऋण देने का फैसला किया? आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए और आप सभी आंसर इसमें करेंगे। अगर आपसे पूछ लिया तो आप लोग एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक या फिर दोस्तों आप लोग कर देंगे विश्व बैंक। तो चारों में से दोस्तों राइट आंसर इसका होगा कोरियन एग्जिम बैंक, इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। सी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो इमेज आप लोगों के सामने अवेलेबल है दोस्तों। Korea Exim bank Visakhapatnam metro rail परियोजना के लिए चार हजार सौ करोड़ रुपए का ऋण देने का फैसला किया है। राज्य सरकार ने पहले इस संबंध में एक प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा था, जिसके आगे चलकर इस कोरिया एग्जिम बैंक को भेज दिया गया। इसके बाद बैंक ने राज्य सरकार वार्ता करने के लिए अमरावती में एक टीम को नियुक्त किया है। तो कोरिया एग्जिम बैंक का मुख्यालय दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए सियोल के अंदर स्थापना हुई थी 1976 के अंदर। और अध्यक्ष की बात की जाए दोस्तों सुंग सू यून दोस्तों वहाँ के अध्यक्ष हैं। एक बार फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ, कोरिया एग्जिम बैंक का मुख्यालय सियोल के अंदर है, स्थापना हुई थी 1976 में और अध्यक्ष दोस्तों कौन है उसके? सुंग सू यून वहाँ के अध्यक्ष हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है, राम मंदिर बाबरी मस्जिद मामले के संबंध में सुप्रीम कोर्ट द्वारा कितने सदस्यीय मध्यस्थता पैनल बनाया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आप सभी को इसके बारे में पता होना चाहिए। तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इसका डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। तीन सदस्यों के दोस्तों पैनल बनाया गया है। कौन कौन से सदस्य हैं आप सभी को पता होना चाहिए। सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति एफ एम इब्राहिम और कलीफुल्ला जी पहला, दूसरा दोस्तों श्री श्री रविशंकर जी, इसको लेकर विवाद भी हुआ था कि रविशंकर जी को क्यों बनाया गया। ऑप्शन नंबर थर्ड है दोस्तों सीनियर एडवोकेट श्री राम पंचू जी को दोस्तों तीन मध्यस्थता पैनल बनाया गया। दोस्तों इन तीनों को दोस्तों इस पैनल में शामिल किया गया है। तो अब इस पैनल का काम क्या है? सुप्रीम कोर्ट ने राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद मामले में राजनीतिक और धार्मिक रूप से संवेदनशील मुद्दे पर स्थायी समाधान पर पहुंचने के लिए अदालत की निगरानी में मध्यस्थता पैनल की जो है बनाई है और तीनों का दोस्तों इस नाम में जो है जोड़ा गया। सेवा सेवानिवृत्त दोस्तों एफ एम इब्राहिम कलीफुल्ला, रविशंकर जी को और साथ में दोस्तों थर्ड मैंने आप सभी को बता दिया श्रीराम पंचू जी को। अब ये दोस्तों इस पे पैनल ये काम करेंगे और उसके बाद दोस्तों क्या डिसीजन आएगा, कुछ भी इस मैटर को लेकर मैं कुछ ज़्यादा नहीं कहना चाहता, आप सभी को पता है। अगला क्वेश्चन हम कवर कर लेते हैं। फिलिस्तीन पीएम के रूप में किसको नामित किया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आप सभी को बताना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर। दोस्तों फिलिस्तीन के जो पीएम बनाए गए मोहम्मद शताई है दोस्तों, इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो बात कर लेते हैं इनके बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है हमारे पास।
ये इमेज दोस्तों आप लोगों के सामने अवेलेबल है। मोहम्मद शताया दोस्तों ये आप लोगों के सामने। फिलिस्तीनी प्राधिकरण के अध्यक्ष महमूद अब्बास अब्बास द्वारा मोहम्मद शताया को फिलिस्तीनी प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है। वेस्ट बैंक प्रमुख फतेह पार्टी के एक सदस्य लंबे समय से अब्बास का सहयोगी है। रा, राम अली हमदल्ला ने राष्ट्रपति महामहिम सरकार से राष्ट्रपति महमूद अब्बास के पद से इस्तीफा देने, सत्ता साझाकरण समझौते को लागू करने के लिए हमास फतेह की विफलता को रेखांकित करने के बाद घोषणा की है। तो किसको बनाया गया दोस्तों? मोहम्मद सताया को बनाया गया है फिलिस्तीन का पीएम। बात कर लेते हैं फिलिस्तीन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो फिलिस्तीन दोस्तों आप लोगों के सामने मैप में अवेलेबल है। कैपिटल दोस्तों रामलला है या फिर ईस्ट जेरूसलम दोस्तों वहाँ की कैपिटल है। करेंसी की दोस्तों अगर बात की जाए तो इजराइल न्यू साइकिल दोस्तों वहाँ की जो है करेंसी है। अगर दोस्तों इजिप्टियन पाउंड भी वहाँ चल जाता है और जॉर्डन का दिनार भी वहाँ पर चल जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को याद रखना है करेंसी वहाँ पे दोस्तों कौन कौन सी है, Israeli new shekel, Egyptian pound या फिर जॉर्डन दिनार। और कैपिटल दोस्तों रामला या फिर ईस्ट जेरूसलम वहाँ की कैपिटल है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है फिनलैंड बॉक्सिंग टूर्नामेंट में भारत की तरफ से किसने स्वर्ण पदक जीता, आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने और राइट आंसर होगा Kavinder Singh Bisht, option number D इसका बिल्कुल राइट आंसर है। कविंदर सिंह बिष्ट ने दोस्तों छप्पन किलोग्राम की कैटेगरी में स्वर्ण पदक जीता है। 56 किलोग्राम की कैटेगरी के अंदर दोस्तों इन्होंने जो है स्वर्ण पदक जीता है। साथ में दोस्तों अगर बात की जाए तो शिव थापा और तीन अन्य फिनलैंड के हेसिंग हेसिंग में अड़तीसवें गिवे बॉक्सिंग टूर्नामेंट में शानदार भारतीय कैंपेन को समाप्ति की। बिष्ट ने छप्पन किलोग्राम में शिखर सम्मेलन राष्ट्रमंडल खेलों के कांस्य पदक जीता था। हसामुद्दीन को हराया था दोस्तों उन्होंने तब, और आज दोस्तों इन्होंने जो है फिनलैंड के बॉक्सिंग टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीता है। तो टोटल दोस्तों वहाँ पर भारत को एक स्वर्ण मिला है, चार रजत, रजत, रजत पदक मिले हैं। रजत पदक को दोस्तों इंग्लिश में कहते हैं सिल्वर मेडल, तो आप सभी को पता होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। ये दोस्तों आप लोगों के सामने इमेज अवेलेबल है जिनकी हम बात करें, कविंदर सिंह दोस्तों आप लोगों के सामने है। अच्छा, फिनलैंड के बारे में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देना चाहता हूँ। फिनलैंड की दोस्तों कैपिटल हेलसिंकी और मुद्रा दोस्तों वहाँ की यूरो है, तो आप लोग ये दोनों चीज़ें भी याद रखिएगा। फिनलैंड के बारे में हेलसिंकी वहाँ की दोस्तों कैपिटल है और मुद्रा वहाँ की यूरो होगी। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों लास्ट वीडियो का ही क्वेश्चन है जो मैंने आप सभी से पूछा था, ई धरती ऐप किसने लॉन्च किया आप सभी को मैंने पूछा था। तो मोस्टली सबका आंसर मेरे पास बिल्कुल राइट आंसर आया था, हरदीप पुरी इसका बिल्कुल राइट आंसर था, ऑप्शन नंबर बी जो आप सभी ने मुझे दिया। तो अब दोस्तों आप लोगों के सामने क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में आप सभी को बता देना चाहता हूँ। तो क्वेश्चन ऑफ द डे दोस्तों आप लोगों के सामने अवेलेबल है, किसको वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आप सभी को दोस्तों कमेंट करके बताना है। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो 12 मार्च के पार्ट से मैं आप लोगों के लेकर के आया था।
आई होप कि आप सभी को बिल्कुल पसंद आएंगे। साथ में दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को नोटिफिकेशंस मिलते रहें। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आप सभी को बताना चाहता हूं दोस्तों, वीकली करंट अफेयर आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। सात सात दिन का करंट अफेयर होगा, जिससे कि अगर आपने कोई भी क्लास मिस कर दी है तो आप लोगों का दोस्तों कोई भी नुकसान नहीं होगा। और कल की क्लास नहीं हो पाई थी दोस्तों, उसके लिए मैं आप लोगों से कह देना चाहता हूँ, थोड़ा बिजी शेड्यूल की वजह से कल क्लास जो है संपन्न हुई, अदरवाइज जो क्लास है वो एज इट इज़ कंटिन्यू रहेंगी जैसे चलती आई है। So guys thank you, thank you watching this video.